दोस्तों वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक शेयर करें। दोस्तों आपकी प्यार और सपोर्ट की हमें बहुत ही जरूरत है। हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका GOV News में। दोस्तों इस वीडियो में आपको देखने को मिलेंगे सभी बड़ी खबरें, मुख्य समाचार, today breaking news के रूप में। तो दोस्तों यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद घंटी बटन को जरूर से दबा दे ताकि हम जो भी वीडियो डालें आप तक पहुंची रहे। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की सबसे बड़ी खबर के रूप में। तो दोस्तों आज की सबसे बड़ी खबर है,
दोस्तों रेलवे ने शुरू की नई सर्विस, सिर्फ सौ रुपए में यात्रियों को मिलेगी मसाज। जी हां दोस्तों, दोस्तों चौंकने वाली बात नहीं है दोस्तों, देश के इतिहास में यह पहली बार होने जा रहा है जब आप चलती ट्रेन में आराम से मालिश का मजा ले सकते हैं। भारतीय रेल यात्रियों को जल्द ही यह सुविधा देने जा रही है। रेलवे बोर्ड की मीडिया और संचार निदेशक राजेश वाजपेयी ने कहा है कि पश्चिमी रेलवे क्षेत्र के रतलाम मंडल में इसका प्रस्ताव तैयार किया गया है। अधिकारी के अनुसार रेलवे इंदौर से चलने वाली उनचालीस रेलगाड़ियों को यह सेवा प्रदान करेगा। इसमें से देहरादून इंदौर एक्सप्रेस, नई दिल्ली इंदौर इंटरसिटी एक्सप्रेस, इंदौर अमृतसर एक्सप्रेस शामिल है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि उन्होंने कहा है कि इससे रेलवे की सालाना 20 लाख रुपए की आय बढ़ने की उम्मीद है और सेवा प्रदान करने वाले लगभग बीस हजार अतिरिक्त यात्रियों के चलते अतिरिक्त टिकट बिक्री बढ़ने से साल भर में लगभग 90 लाख रुपए की बढ़त हो जाएगी रेलवे को। उन्होंने कहा है कि इस सेवा को लगभग 10 से 15 दिन के अंदर में शुरू कर दिया जाएगा। यह सेवा सुबह 6 बजे से लेकर के रात 10 बजे तक के बीच होगी। यात्रियों को सिर और पैर की मालिश के लिए प्रत्येक के लिए 100 रुपए देने होंगे। इसके लिए हर रेलगाड़ी 3 से 5 मालिश वाले यात्री होंगे। रेलवे उन्हें पहचान पत्र भी जारी करेगा। दोस्तों वीडियो को एक लाइक जरूर करते। दोस्तों मोदी सरकार ने बनाया है नया प्लान, अब ज्यादा से ज्यादा लोग करना चाहेंगे खेती। जी हां दोस्तों, मोदी सरकार किसानों को फायदा पहुंचाने की हर संभव कोशिश कर रही है। इसी लिस्ट में फसल बीमा का दायरा बढ़ाने के लिए सरकार जल्द ही डाकघरों में भी बीमा फसल योजना की सुविधा मुहैया कराने का प्लान कर रही है। केंद्रीय कृषि और विकास कल्याण मंत्रालय ने योजना को 100 दिनों के भीतर पूरा करने का लक्ष्य बनाया है। मंत्रालय का मानना है कि डाकघरों में यह योजना उपलब्ध होने से लाभ लेने वाले किसानों की संख्या दोगुनी हो जाएगी। कृषि मंत्रालय से जुड़े एक अधिकारी ने बताया है कि इस योजना का खाका वर्ष 2017 में ही खींचा जा चुका था, लेकिन तकनीकी अड़चनों की वजह से इसे लागू नहीं किया गया। लेकिन अब नए कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने तय किया है कि जल्द ही फसल बीमा डाकघरों के जरिए मिलेगा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि प्राकृतिक आपदा और अनहोनी की स्थिति में खराब हुई फसल को नुकसान से बचने के लिए किसानों को सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की भी शुरुआत की है। अभी बैंक, सीएससी और ऑनलाइन जैसे माध्यमों से यह बीमा योजना को किसान के द्वारा दिया जा रहा है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है SBI का बड़ा ऑफर, आधी से भी कम कीमत पर खरीदने के प्रॉपर्टी। जी हां दोस्तों, देश का सबसे बड़ा सरकारी बैंक SBI 10 जून 2019 को मेगा ऑक्शन करने जा रहा है, जिसमें देश भर के कई शहरों की शानदार प्रॉपर्टी की नीलामी होगी। तो अगर आप भी घर, दुकानदार या कोई भी कमर्शियल प्रॉपर्टी खरीदने की सोच रहे हैं तो आपके पास एक बेहतर मौका होगा। जी हां दोस्तों, SBI के साथ मिलकर के आप तय कीमत पर बिल्कुल दुरुस्त प्रॉपर्टी खरीद सकते हैं। इसके साथ ही कुछ प्रॉपर्टी को खरीदने के लिए आपको SBI से ही लोन मिल जाएगा। आपको बता दें कि SBI की इस नीलामी में खुद को रजिस्टर करना काफी आसान है। बेहद कम डिटेल के साथ आप इस नीलामी में हिस्सा ले सकते हैं। यह डिटेल पहचान और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए ली गई है। एक बोली लगाने वाले के रूप में खुद को रजिस्टर करने के लिए कुछ चरणों की प्रक्रिया पूरी करनी होती है, जो आप नीचे दिए गए वेबसाइट पर जाकर के देख सकते हैं।
जी हाँ दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, अमेरिका ने भारत को हथियारों से लैस ड्रोन मिसाइल डिफेंस प्रणाली की पेशकश की है। जी हाँ दोस्तों, ट्रंप प्रशासन ने भारत को हथियारों से लैस ड्रोन की बिक्री की मंजूरी दे दी है और समन्वयिक हवाई और मिसाइल रक्षा प्रणाली की पेशकश की है, जिसका उद्देश्य सामरिक रूप से महत्वपूर्ण हिंद महासागर क्षेत्र में साझा सुरक्षा हितों में मदद करना होगा। पुलवामा में 14 फरवरी को हुए आतंकवादी हमले के बाद अमेरिका की तरफ से यह मंजूरी और पेशकश की गई है। साथ ही हिंद महासागर और प्रशांत महासागर में चीन के बढ़ते सैन्य कार्रवाई को देखते हुए यह पेशकश की गई है। एक अधिकारी के मुताबिक ट्रंप प्रशासन अपनी बेहतरीन रक्षा प्रौद्योगिकी को भारत की पेशकश करने के लिए तैयार हो गया है। व्हाइट हाउस के एक वरिष्ठ अधिकारी ने बताया है कि अमेरिका ने भारत को हथियारों से लैस ड्रोन बेचने की मंजूरी दे दी है। हमने भारत को समन्वयक हवाई और मिसाइल रक्षा प्रणाली को भी पेशकश की है, लेकिन यह अभी तक नहीं बताया गया है कि भारत को हथियारों से लैस ड्रोन की बिक्री कब की जाएगी। प्रधानमंत्री narendra modi और अमेरिका के राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के बीच जून 2017 के बैठक के दौरान अमेरिका ने भारत को गार्जिया ड्रोन की निगरानी संस्करण को बेचने के लिए मंजूरी जता दी थी। आपको बता दें कि यदि यह निर्णय होता है और उद्योगों के सूत्रों का कहना है कि अगर यह सौदा होता है तो यह 2.5 अरब डॉलर से अधिक का हो सकता है।
अमेरिका ने भारत को समन्वयिक रक्षा मिसाइल बेचने की भी पेशकश की है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है प्रशांत किशोर की ममता बनर्जी से मुलाकात को लेकर के नीतीश कुमार बोले। जी हां दोस्तों, राजनीतिक रणनीतिकार प्रशांत किशोर की पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से मुलाकात करने के बाद राजनीतिक सरगर्मियां तेज हो गई है। अटकलें लगाई जा रही हैं कि वो भविष्य में ममता बनर्जी के साथ जुड़ सकते हैं और सूबे में आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर के टीएमसी के चुनावी राजनीतिकार के तौर पर काम कर सकते हैं। प्रशांत किशोर और ममता बनर्जी से मुलाकात को लेकर के बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने कहा है और उनसे सवाल किया है और उन्होंने कहा है कि वो खुलकर राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में इस बार वो बताएंगे। और नीतीश कुमार ने कहा है कि उन्होंने पिछले साल ही हमारी पार्टी से जुड़े हैं, वो चुनावी रणनीति बनाने के लिए संस्था से भी जुड़े हुए हैं और उनके लिए वो किसी के लिए भी वो काम करते हैं, उनका हमारी पार्टी में कोई लेना देना नहीं है। आपको बता दें कि ऐसा माना जा रहा है कि पश्चिम बंगाल में भाजपा के बढ़ते प्रभाव को रोकने और बंगाल पर अपनी पकड़ बनाने के लिए टीएमसी की मदद कर सकते हैं। इसी सिलसिले में उन्होंने ममता बनर्जी से मुलाकात भी की है। आपको बता दें कि 2014 के बाद आम चुनाव में भाजपा की शानदार जीत के बाद सुर्खियों में आए किशोर के बाद से कई राजनीतिक दलों में उन्होंने काम भी किया है। वह पिछले साल ही बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की जनता दल यूनाइटेड के उपाध्यक्ष के तौर पर भी काम कर चुके हैं, लेकिन उन्होंने एक चुनावी राजनीति के रूप में ही काम करना जारी रखा है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, मालदीव के सर्वोच्च सम्मान से नवाजे गए pm modi, बदले में गिफ्ट किया क्रिकेट बैट। जी हां दोस्तों, प्रधानमंत्री narendra modi दूसरी बार सरकार बनने के बाद अपनी पहली विदेश यात्रा के तहत शनिवार शाम मालदीव पहुंचे। मालदीव के माले एयरपोर्ट पर pm modi का भव्य स्वागत किया गया। इस यात्रा का मकसद हिंद महासागर द्वीप समूह के साथ भारत के संबंधों को और मजबूत करना है। आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी का माले एयरपोर्ट पर विदेश मंत्री अब्दुल्ला शाहिद ने स्वागत किया। प्रधानमंत्री मोदी को मालदीव के द्वारा उनके सर्वोच्च सम्मान भी दिया गया। प्रधानमंत्री मोदी माले के रिपब्लिक स्क्वायर पहुंचे, जहां राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह ने उनका स्वागत किया। प्रधानमंत्री narendra modi ने मालदीव के राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह को भारतीय क्रिकेट टीम के खिलाड़ियों के हस्ताक्षर वाला बैट भी उन्होंने उपहार दिया। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट करके कहा है कि मेरे मित्र राष्ट्रपति इब्राहिम मोहम्मद सोलिह क्रिकेट के प्रशंसक है, इसीलिए मैंने उनको यह एक क्रिकेट का गिफ्ट दिया है। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, केंद्र सरकार ने उड़ीसा सरकार से पीएम किसान सम्मान योजना के लाभार्थियों की सूची मांगी है। जी हां दोस्तों, उड़ीसा के कृषि और किसान सशक्तिकरण मंत्री अरुण कुमार साहू ने कहा है कि केंद्र सरकार ने पीएम किसान सम्मान योजना के तहत लाभ पाने वाले प्रदेश के किसानों की सूची 31 जुलाई तक भेजने के लिए कहा है। हालांकि साहू ने कहा है कि अब तक स्पष्ट नहीं हो पाया है कि पीएम किसान सम्मान योजना के तहत बड़े किसानों को भी शामिल किया गया है या नहीं। उन्होंने कहा है कि केंद्र ने उड़ीसा सरकार से किसानों की सूची 31 जुलाई तक मांगी है। उन लोगों ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के तहत 2011 में कृषि जनसंख्या के आधार पर 46 लाख छोटे और कम जोत वाले किसानों को शामिल करने का निर्णय किया गया है। आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने पीएम सम्मान निधि योजना के तहत इस साल शुरू की गई 24 फरवरी को की गई थी और राज्य सरकार ने अब तक 12,45,000 किसानों की सूची भेजी है। इसमें से 9,36,139 किसानों को 2000 रुपए की पहली किस्त मिल चुकी है। आपको बता दें कि उन लोगों को भी पैसा नहीं गया है जो बैंक खाते पर आधार से के साथ लिंक नहीं करवाए हैं या फिर अन्य बाकी गड़बड़ी के कारण उनका पैसा नहीं जा पाया है। दूसरी ओर आपको बता दें कि 50 लाख किसानों को उड़ीसा सरकार की कालिया योजना के तहत आर्थिक सहायता के तौर पर 5000 रुपए की पहली किस्त जा चुकी है। राज्य सरकार की कालिया योजना के तहत दो फसलों रबी और खरीफ के लिए एक किसान परिवार को प्रति वर्ष दस हजार रुपए मिलते हैं, जबकि प्रधानमंत्री किसान सम्मान योजना के तहत एक लाभार्थी को तीन किस्तों में छह हजार रुपए दिए जाते हैं। जी हां दोस्तों, अगली बड़ी खबर है, हार के बाद पहली बार rahul गांधी ने साधा प्रधानमंत्री मोदी पर सीधा निशाना, कहा नफरत फैला करके जीता है चुनाव। जी हां दोस्तों, अपने संसदीय क्षेत्र वाडनगर की यात्रा के दूसरे ही दिन कांग्रेस अध्यक्ष rahul गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी और बीजेपी पर तीखा हमला बोलते हुए उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव का उनका प्रचार अभियान झूठा, जहर और घृणा से भरा हुआ है, जबकि कांग्रेस सच्चाई, प्यार और लगाव के साथ खड़ी हुई है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि रोड शो के दौरान रास्ते में बड़ी संख्या में कांग्रेस नीत यूडीएस के कार्यकर्ता और महिलाएं भी उनके साथ मौजूद रही है। rahul गांधी ने कहा है कि कांग्रेस पार्टी प्रधानमंत्री द्वारा दर्शाई जाने वाली सबसे बुरी भावनाओं के खिलाफ लड़ाई जारी रखेगी। rahul गांधी वहां मौजूद लोगों से कहा है कि राष्ट्रीय स्तर पर हम जहर से लड़ेंगे। मोदी का प्रचार झूठा, जहर, घृणा और देश के लोगों के विभाजन से भरा हुआ है। उन्होंने चुनाव के झूठे का भी इस्तेमाल किया है। कांग्रेस सच्चाई, प्यार और लगाव के साथ खड़ी रही है। rahul गांधी ने कहा है कि वाडनगर में कुछ चुनौतियां भी हैं जिसके साथ काम करके पार किया जा सकता है। उन्होंने कहा है कि मेरा काम पूरे वाडनगर का प्रतिनिधित्व करता है। चुनाव के सभी दलों के लोगों ने मेरा साथ दिया है। वाडनगर में बड़ी चुनौतियां और मुद्दे हैं, हम साथ काम करेंगे और सारी समस्या का समाधान निकालेंगे।